नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका वन इंडिया देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पवन तिवारी। समाज में आज भी बेटियों को बोझ समझा जाता है, लेकिन जब बेटियों की सक्सेस स्टोरी हमारे सामने आती है तो वो समाज को आईना दिखाती है। ऐसी ही एक सक्सेस स्टोरी है तीन सगी बहनों की। हरियाणा के छोटे से गांव वजीराबाद की रहने वाली तीन सगी बहनें अब World Taekwondo Championship 2022 में भारत का प्रतिनिधित्व करती हुई नजर आएंगी। आपको बता दें कि पहले भी तीनों बहनों ने कई इंटरनेशनल चैंपियनशिप में भारत की तरफ से भाग लिया है और अब वह World Taekwondo Championship 2022 में भारत का प्रतिनिधित्व करती हुई नजर आएंगी। यह प्रतियोगिता 21 से 24 अप्रैल तक दक्षिण कोरिया के गोयांग शहर में आयोजित होगी और तीन बहनें जिसमें Priya यादव, गीता यादव, रितु यादव का चयन हुआ है। खास बात यह है कि पहली बार ऐसा होगा कि जब तीनों बहनें एक साथ किसी प्रतियोगिता में भाग लेंगी और उन्होंने अपने गांव के साथ पूरे देश का नाम रोशन कर दिया है। महाराष्ट्र के औरंगाबाद से तीनों का चयन हुआ। देश भर के करीब 1050 खिलाड़ियों ने भाग लिया, जिसके बाद ओपन चयन प्रक्रिया में गुड़गांव के वजीराबाद की रहने वाली तीनों बहनें Priya यादव, गीता यादव, रितु यादव का चयन हुआ और अब वह भारत का नेतृत्व चैंपियनशिप में करती हुई नजर आएंगी। तीनों बहनों के पिता जितेंद्र सिंह यादव नौकरी नहीं करते हैं, वह किराए के पैसे से ही परिवार का पालन पोषण करते हैं। तीनों बहनों के अलावा घर में एक छोटी बहन और छोटा भाई है और ये दोनों बेसबॉल और सॉफ्टबॉल के राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी हैं। तो ऐसे में खिलाड़ी परिवार की तीनों बहनें अब भारत के लिए खेलती हुई नजर आएंगी और पूरा गांव, पूरा देश उनके चयन के बाद में खुशियां मना रहा है और साथ ही दुआएं कर रहा है कि तीनों बहनें पदक लेकर वापस लौटें। इसके अलावा Priya, गीता और रितु के पिता ने बताया है कि तीनों बहनें घर पर ही प्रैक्टिस करती हैं, वह किसी कोच के पास जाकर के ट्रेनिंग नहीं लेती हैं। सुबह शाम लगभग आठ घंटे की प्रैक्टिस तीनों बहनें करती हैं और इसके बाद तीनों बहनों ने नाम रोशन किया है। आपको बता दें कि तीनों बहनों ने कई बार कई स्तर पर भारत के लिए पदक जीते हैं और अब पूरा गांव, पूरा देश दुआ कर रहा है कि वह World Taekwondo Championship में भी भारत के लिए पदक जीत कर वापस लौटें। आप क्या कुछ सोचते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही वन इंडिया के चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार। सब्सक्राइब।